तो हमारा Business Economics का ये लेसन होगा। ये हमारी रिवीजन सीरीज़ चल रही है जिसमें हम अपने मार्केट स्ट्रक्चर के लेसन नंबर ट्वेल्व पर आ चुके हैं। ये कोर्स दोनों ही स्ट्रीम के लिए बेनिफिशियल है, as well as well as commerce as well as management. ठीक है बेटा, just as I promised you कि हम लोग अभी तक लेसन नंबर इलेवन में इक्विलिब्रियम का जो कंसेप्ट होता है वो तीन केसेस में पढ़ चुके हैं। जो हमारा केस होता है number one super normal profit, number two case होता है हमारा नॉर्मल प्रॉफिट और नंबर थ्री केस होता है हमारा लॉसेस। बट मैंने आपको बट मैंने आपको ये समझाया था कि लॉसेस वाले केस में एक शटडाउन वाला केस आता है और एक लॉस मिनिमाइज्ड वाला केस आता है। तो मैंने आपसे कहा था कि मैं ना दोनों डायग्राम को एक पीपीटी में ऐड ऑन कर लूँगी जिससे आपके लिए कंफर्टेबल होगा उसे कंपैरिजन करना और आपको ये समझ आ जाएगा कि शटडाउन पॉइंट कहाँ आकर करता है और लॉस मिनिमाइज्ड पॉइंट कहाँ आकर करता है। Why it is called as loss minimised और why it is called as a shutdown point, दोनों में फ़र्क क्या है। ठीक है, चलिए देखते हैं। पहले मैं आपको उसको डायग्राम से समझाऊंगी, फिर मैं उसकी इंग्लिश पढ़ूंगी। ठीक है बेटा, देखो ये दो डायग्राम है बेटा। अभी तक जो भी हम डायग्राम बना रहे थे उसमें हम तीन चीज़ें बनाते थे। एक बनाते थे एम आर कर्व बनाते थे, उसी को हम ए आर कर्व का नाम देते थे और उसी को हम प्राइस कर्व का नाम देते थे और उसी को हम डिमांड कर्व का नाम देते थे। बेटा ये एक कर्व बन रहा था। दूसरा कर्व हमारा बन रहा था एम सी कर्व का, है ना, है ना, एम सी कर्व बन रहा था। और तीसरा हमारा कर्व बनता था ए सी कर्व। बेटा ये तीन कर्व्स डायग्राम में बनते थे। ठीक है, तो हमें पता चल जाता था क्या तो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट है या नॉर्मल प्रॉफिट है या लॉस है, that is shutdown point. But जब हम बट जब हम ये वाला केस पढ़ेंगे कि लॉस मिनिमाइज्ड, लॉस वाले केस में दो कंसेप्ट पढ़ते हैं, या तो हम लॉस मिनिमाइज्ड का कंसेप्ट पढ़ते हैं या हम शटडाउन पॉइंट का कंसेप्ट पढ़ते हैं। मेरी बात समझ आ रही है? लॉस के कंसेप्ट में या तो हम लॉस मिनिमाइज्ड का कंसेप्ट पढ़ते हैं या शटडाउन पॉइंट का कंसेप्ट पढ़ते हैं। बेटा जब भी हम लॉस की बात करेंगे पॉइंट का, जब भी हम लॉस की बात करेंगे तो बेटा चार, चार कर्व्स बनेंगे। कौन कौन से कर्व बनेंगे? एक बनेगा एम आर का कर्व, जिसको आप नाम देते हो ए आर, जिसको आप नाम देते हो प्राइस और जिसी को आप नाम देते हो डिमांड का। ठीक है बेटा, दूसरा कर्व बनेगा एम सी का, तीसरा कर्व बनेगा आपका ए सी का एंड रियली सॉरी, और चौथा कर्व बनेगा आपका ए वी सी का। अभी तक मैंने आपको बोला तीन कर्व बन रहे थे, ये कर्व, ये कर्व और ये, तीनों कर्व इसमें भी बनेंगे, बट इसमें जो चौथा वाला कर्व है ना A V C, average variable cost, average variable cost, वो कॉस्ट कर्व ऐड हो गया बस, और कोई चीज़ प्रॉब्लम नहीं है। मेरी बात समझ आ रही है मैं क्या कहना क्या चाह रही हूँ? ठीक है जी, अब बेटा आ जाओ डायग्राम पे। देखो बेटा, ये एक केस है प्रोड्यूसिंग एट अ लॉस और एक केस है ये वाला शटडाउन पॉइंट। देखो लिखा इसमें भी लॉस है, ये देखो लिखा इसमें भी लॉस है, बट ऊपर इसने प्रोड्यूसिंग एट अ लॉस नहीं लिखा, इसने यहाँ शटडाउन पॉइंट लिख दिया, जबकि लॉस उसमें भी वो दिखा रहा है, देखो लॉस उसमें भी दिखा रहा है, बट वाई यहाँ पे उसने शटडाउन पॉइंट क्यों नहीं लिखा। द ओनली डिफरेंस जो आपको याद रखना है वो याद रखना है एवीसी कर्व। अगर आपका एवीसी का कर्व, अगर आपका एवीसी का कर्व बिलो है, अगर आपका एवीसी का कर्व बिलो है, किसके बेटा बिलो है, आपके एआर के कर्व से, ठीक है बेटा। अगर आपका एवीसी का कर्व आपके एआर के कर्व से बिलो है, ये एक पॉइंट ये याद रखना है, या आपका एवीसी का कर्व अबव है, किसके, सॉरी अबव नहीं, नहीं, एवीसी का कर्व आपके टच कर रहा है या इंटरसेक्ट कर रहा है किसको, एआर के कर्व को। मेरी दो बातें समझ आई हैं, दो बातें ध्यान रखनी है। Why it is written as loss दोनों में दिखा रहा है डायग्राम में, पर उस पर दिखा रहा है हेडिंग में प्रोड्यूसिंग एट अ लॉस और उस पर दिखा रहा है शटडाउन पॉइंट, जबकि है दोनों में लॉस, तो फिर क्यों हम उसे, अ, क्लासीफाई करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि दो चीज़ों पे क्लासीफाइड होता है। पहले पॉइंट ये है, या तो आपका जो एवीसी का कर्व होगा वो एआर के कर्व के नीचे बना होगा, या वो एआर के कर्व को टच करके निकलेगा। ठीक है, बात समझ आ गई। चलो जी अब इधर आ जाओ। देखो बेटा इस केस में प्रोड्यूसिंग एट अ लॉस के केस में ये मेरा ए एम आर, एम आर बोलो, ए आर बोलो, प्राइस बोलो, डिमांड कर्व बोलो, बेटा ये मेरा एम सी कर्व, ठीक है बेटा दिख रहा है ध्यान से, ये मेरा ए टी सी कर्व जिसको बोलते हैं आप एवरेज टोटल कॉस्ट या एवरेज कॉस्ट बोलो, बट बेटा देखो नीचे से निकलता हुआ जा रहा है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। तो एम आर, एम, एम सी ने, एम सी ने एम आर को कट किया इस पॉइंट पे, इक्विलिब्रियम के पॉइंट पे इस एवीसी किसके नीचे है, ए आर कर्व के नीचे। क्या बताया था मैंने, ए आर कर्व के नीचे क्या है, ए आर कर्व के बिलो कौन है, इस एवीसी बिलो है। तो ध्यान रखने वाली बात है, मैं बस यही बता रही थी कि ये मेरा एम आर कर्व, ये मेरा एम सी, ये मेरा इक्विलिब्रियम पॉइंट, इस इक्विलिब्रियम पॉइंट पे ये मेरा ए टी सी, ठीक है बेटा समझ आ रही है ये, ठीक है बेटा, बट ये मेरा एम सी, ये मेरा M, A V C, sorry A V C. तो A V C equilibrium point पे कहाँ कट कर रहा है, यहाँ पे बेटा, यहाँ पे ए आर, ये ए आर है और मेरा ए वी सी नीचे है, यही चीज़ बता रही थी, ठीक है। बट लॉस क्यों हो रहा है फर्म को, अब इधर देखना लॉस क्यों हो रहा है, क्योंकि बेटा देखो फर्म कितने रुपए पे बेच रही है अपना प्रोडक्ट, दस रुपए पे, और उसको टोटल कॉस्ट कितनी लग रही है, बारह रुपए लग रही है, लग रही है ना ये वाली लाइन, ये बारह रुपए है, उसको रेवेन्यू आ रहा है दस रुपये, तो ऑटोमेटिकली बेटा लॉस तो होना ही होना है। जो प्रोडक्ट मैं बना रही हूँ दस रुपये में बेच उसको, अ, जो प्रोडक्ट मैं बना रही हूँ बारह रुपये में बेच उसको दस रुपये में रही हूँ, तो आप बताओ खुद लॉस होगा नहीं होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है, लॉस तो हो गया। बट उसने लॉस क्यों लिखा, शटडाउन पॉइंट क्यों नहीं लिखा, क्योंकि बेटा एटीसी जो होता है ना, एवरेज टोटल कॉस्ट, वो दो कर्व से बनता है, एक होता है एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट और एक होता है एवरेज वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है जी। एवरेज, अ, एटीसी दो चीज़ों के बनता है, तो इसका मतलब एटीसी और एवीसी के कर्व के बीच में एएफसी आ रहा है, आ रहा है। एटीसी दो चीज़ों से बनता है, एएफसी और एवीसी। बेटा यहाँ पे एटीसी है, यहाँ एवीसी है, इसका मतलब ये बीच का पोजीशन क्या है, एएफसी का। ऑब्वियसली बात है ना, अगर मैंने ये लिखा पाँच और नीचे मैंने दो का कर्व बना दिया तो इसका मतलब तीन का कर्व इनके इन इसके और इसके बीच ही तो आ रहा है तीन। ये पाँच की लाइन, ये दो की लाइन, तो ये किसके बीच का गैप है, ये तीन का गैप है। बात समझ आई? जस्ट मैथमेटिकल कैलकुलेशन है बेटा। ओके जी, ये मेरा एएफसी। बेटा ध्यान से देखना, फर्म दस रुपये में उसको बेचती है, ठीक है। फर्म की कॉस्ट मान लो ये कितनी पड़ रही है, तीन रुपये पड़ रही है मान लो। बेटा फिक्स्ड कॉस्ट का कुछ तो पोर्शन वो कवर कर पा रही ना, वेरिएबल कॉस्ट तो उसकी ये है, ये छः रुपये, छः रुपये से वो दस रुपये तो बेच रही है प्रोडक्ट, इसका मतलब वो दस रुपये की तो टोटल कॉस्ट कवर कर पा रही है ना। इसका मतलब वेरिएबल कॉस्ट भी वो पूरी पूरी कवर कर पा रही है, वेरिएबल कॉस्ट तो पूरी कवर कर पा रही है तभी तो वो नीचे बन रही है, बट फिक्स्ड कॉस्ट का आधा पोर्शन वो कवर कर पा रही है और आधा पोर्शन उसके लॉस रेवेन्यू से ऊपर जा रहा है। मेरी बात समझ आ रही है? मैं डायग्राम फिर से बना देती हूँ बेटा। ये मेरा ए आर, ये मेरा A V, A V C, ये मेरा ए टी सी, जस्ट टाइप ऐसा है। बेटा देखो ए वेरिएबल कॉस्ट इतनी है, वेरिएबल कॉस्ट तो वो पूरी पूरी कवर कर पा रही है क्योंकि ये उसका रेवेन्यू है। अच्छा बीच का जो मार्जिन है ये और ये वाला, ये पूरा फिक्स्ड कॉस्ट बना रहा है। बेटा देखो यहाँ का फिक्स्ड कॉस्ट का कुछ ना कुछ पोर्शन तो कवर कर पा रही है क्योंकि रेवेन्यू ऊपर आ रहा है बेटा, ठीक है, बट बेटा ये वाला फिक्स्ड कॉस्ट का पोर्शन कवर नहीं कर पा रहे। जब एक फर्म अपनी वेरिएबल कॉस्ट पूरी पूरी कवर कर पाती है और फिक्स्ड कॉस्ट का थोड़ा मार्जिन कवर कर पाती है तो वो कभी भी ऑपरेट करना छुबे-, छोड़ेगी नहीं, वो ऑपरेट करेगी, उसका शटडाउन पॉइंट अभी एग्जिस्ट नहीं करा, ये बात याद रखना, ठीक है। अब डायग्राम समझ आया आपको कि ये डायग्राम क्या कहना चाह रहा है। अब डायग्राम दूसरा समझो कि उसमें क्या फ़र्क है, हम कहाँ आ गए, हाँ ये रहा बेटा देखो, इसमें ध्यान से देखना, ये मेरा एम आर ए आर, ठीक है, ये मेरा एम सी, ठीक है जी, एम सी एम आर को कट कर रहा है इस पॉइंट पे, ये मेरा इक्विलिब्रियम, ए टी सी ऊपर से जा रहा है, शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट बोलो या short run average total cost बोलो, जहाँ पे इक्विलिब्रियम की लाइन खींच दी बेटा, ये मेरा टोटल कॉस्ट का कर बॉक्स, ये मेरा टोटल कॉस्ट का बॉक्स, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, एवरेज वेरिएबल का कॉस्ट टच करता हुआ निकला है किसको, ए आर को। उस केस में जहाँ वो लॉस था बेटा, वो एवरेज वेरिएबल का कॉस्ट उसके नीचे से निकल रहा था, यहाँ वो टच करता हुआ निकला है। इसका मतलब दैट इज जितना फर्म ने रेवेन्यू कमाया दस रुपये, वही तो उसकी वेरिएबल कॉस्ट है। वेरिएबल कॉस्ट को तो पूरा पूरा कवर कर पा रही है। याद रखना, कोई भी कर्व किसी भी कर्व को टच कर रहा है, वो दोनों इक्वल है। इसका मतलब रेवेन्यू भी दस रुपये है, वेरिएबल कॉस्ट भी दस रुपये है।
उस केस में जहाँ वेरिएबल कॉस्ट नीचे थी, इसका मतलब वेरिएबल कॉस्ट छः रुपये है, रेवेन्यू दस रुपये, उस छः रुपये की जगह जो चार रुपये का रिमेनिंग बैठ रहा है वो फिक्स्ड कॉस्ट वो कवर कर पा रहा है बेटा। पर यहाँ पे इन दोनों के बीच का गैप क्या है बेटा? एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट। बेटा वो तो बिल्कुल भी कवर नहीं कर पा रहा क्योंकि दस रुपये उसने कमाया, वो तो उसकी वेरिएबल कॉस्ट उसने पे कर दी, यहाँ का फिक्स्ड कॉस्ट कहाँ से पे करे भाई तुम्हें? इसी वजह से यहाँ जो लॉस है उसको बोलते हैं टोटल फिक्स्ड कॉस्ट, क्योंकि वो फिक्स्ड कॉस्ट ही तो नहीं कवर कर पा रहा। और इसी के पॉइंट को क्या बोलते हैं, एफ पॉइंट को क्या बोलते थे, शट डाउन पॉइंट, या इस पॉइंट को क्या बोलते थे, शट डाउन पॉइंट, जहाँ पे फर्म अपनी सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट कवर कर पाए, फिक्स्ड कॉस्ट को कवर ना कर पाए, ये loss is equal to total fixed cost ही मेरा शट डाउन पॉइंट है। अब बात समझ आई? अगर एक फर्म अपनी फिक्स्ड कॉस्ट को कवर अप नहीं कर पाती तो फर्म कभी भी ऑपरेट कर ही नहीं सकती, कभी भी अपनी प्रोडक्शन को कंप्लीट कर ही नहीं पाएगी, रन अप नहीं कर पाएगी, क्योंकि बेटा फिक्स्ड कॉस्ट एक ऐसा एलिमेंट होता है जिसको आप कम कर ही नहीं सकते, उसको आपको रिकवर करना ही पड़ेगा। अगर आप वेरिएबल कॉस्ट को, वेरिएबल कॉस्ट तो ईजिली, अ, कवर अप हो जाती है क्योंकि कभी-कभी फर्म ट्राई करती है उसको मिनिमाइज करने की। एक फर्म जिसकी वेरिएबल कॉस्ट कवर अप हो रही है और फिक्स्ड कॉस्ट आधा पोर्शन कवर अप हो रही है या थोड़ा पोर्शन कवर अप हो रही है, तो भी वो फर्म लॉस में तो है बट वो रन अप करेगी। इससे ये इसलिए रन अप करेगी कि वो ट्राई करेगी कि वो अपने, अ, फिक्स्ड कॉस्ट को पूरा कवर अप कर पाए। बट अगर एक फर्म सिर्फ अपनी वेरिएबल कॉस्ट को कवर अप कर पा रही है, फिक्स्ड कॉस्ट को कवर अप नहीं कर पा रही, तो हमेशा क्या होगा बेटा, शट डाउन पॉइंट होगा। अब बात समझ आई है? कुछ नहीं है, बस ये डायग्राम में लिखा होता। टोटल लॉस मिनिमाइज में क्या लिखा है बेटा, ये वो सिचुएशन होती है जहाँ पे प्राइस इतना कम होता है, दैट इज रेवेन्यू, कि वो कभी भी आपकी एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट को फुली कवर नहीं कर पाता। Market price is less than the average cost of production and firm को अभी इनकर लॉस करना पड़ता है। रेवेन्यू कम था ना आपकी टोटल कॉस्ट से, एवरेज कॉस्ट बोले या टोटल कॉस्ट से, ठीक है। तो फर्म तब भी प्रोड्यूस करेगी इस प्राइस पे। डिमांड कर्व इन्फिनाइटली इलास्टिक था, मतलब बेटा ये, ये इन्फिनाइटली इलास्टिक होता है डिमांड कर्व, वो भी इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड में मैंने समझा रखा है, ठीक है बेटा। At the established market price, short run average cost, बेटा ये जो हमने एवरेज कॉस्ट का कर्व बनाया था, ऐसे बना था ना मेरा एवरेज कॉस्ट का कर्व, ये यू शेप्ड क्यों होता है, ये लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन की वजह से होता है। वैसे ही marginal cost curve U shaped क्यों होता है और एसी को, को कट करता है अपने मिनिमम पॉइंट पे। ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी मैंने लिखे हैं, ये याद करके लिख लेना कॉपी में। और इसी को बोलते हैं टोटल लॉस मिनिमाइज्ड पॉइंट। बात समझ आई है? ठीक है जी। The firm price is not able to completely cover up the cost of the firm, still continues to produce even though there are loss. देखो फर्म का प्राइस पूरा पूरा कंप्लीटली कवर अप नहीं करता एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट को, फिर भी फर्म अपनी प्रोडक्शन को कंप्लीट करती है, फिर भी वो लॉसेज अर्न कर रही है, क्योंकि वो इसलिए प्रोडक्शन करती है क्योंकि वो एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को अपने प्राइस से कवर अप कर पा रही है। वो भी बहुत बड़ी बात होती है अपने वेरिएबल कॉस्ट को भी कवर अप करना। जब आप अपने प्राइस से, दैट इज़ रेवेन्यू से, अगर आप अपनी एवरेज वेरिएबल कॉस्ट को कवर अप कर पाते हो तो आप कभी भी प्रोडक्शन को स्टॉप नहीं करोगे, क्योंकि अगर वेरिएबल कॉस्ट कवर अप हो रही है और एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट का हाफ पोर्शन कवर अप हो रही है तो फर्म हमेशा प्रोडक्शन करेगी करेगी, क्योंकि उसको वो रेवेन्यू तो मिल रहा है ना जिससे उसकी कॉस्ट रिकवर हो रही है। हाँ, वो this is this is possible कि उसको ना तो प्रॉफिट हो रहा है, लॉस अगर अकर हो रहा है, बट बिल्कुल प्रोडक्शन स्टॉप कर देगी तो, तो, तो बेटा डबल लॉस हो जाएगा, इसलिए वो डबल लॉस की सिचुएशन पे जाना नहीं चाहती, इसलिए वो कंटिन्यू रखती है। शटडाउन, शटडाउन को हम क्लोज डाउन सिचुएशन कहते हैं। ये तब अकर करती है जब प्राइस इतना क्रिटिकली लो, बेटा यहाँ देख, ध्यान से देखना, यहाँ इट इज़ सो लो था, ठीक है, और यहाँ इट इज़ क्रिटिकली लो कि वो फिक्स्ड कॉस्ट को एट ऑल कवर अप ही नहीं कर पा रहा। बेटा उस केस में वो फिक्स्ड कॉस्ट को लिटरली थोड़ा सा कवर कर पा रहा था, बट यहाँ पे वो फिक्स्ड कॉस्ट को एट ऑल बिल्कुल भी कवर अप नहीं कर पा रहा। The losses are incurred which are equal to fixed cost. Losses कितने हैं? लॉसेज तो वही होती है ना जिस चीज़ को आप रिकवर अप नहीं कर पाते, और आप किस चीज़ को रिकवर नहीं कर पा रहे, फिक्स्ड कॉस्ट को। तो फिक्स्ड कॉस्ट को जितना रिकवर नहीं कर पा रहे वही आपका लॉसेज है। द रेवेन्यू, रेवेन्यू जो प्राइस आपको मिल रहा है वो किसको कवर कर रहा है, सिर्फ वेरिएबल कॉस्ट को। इसी वजह से आपकी जो प्राइस लाइन होती है जिसे बोलते हैं ए आर कर्व या एम आर कर्व, वैसे ए आर कर्व बोलते हैं, प्राइस लाइन पास कर रही है मिनिमम पॉइंट ऑफ एवीसी। बेटा देखो ना, यहाँ पे ये मेरी, ये मेरी प्राइस लाइन, ये मेरा एवीसी कर्व, यही तो था। इसका मतलब मुझे जो रेवेन्यू मिल रहा है द दस रुपये, वो मेरी वेरिएबल कॉस्ट को ही तो कवर अप कर पा रहा है बेटा। ये मेरा वेरिएबल कॉस्ट ही तो कवर अप करा, यही मेरी टोटल वेरिएबल कॉस्ट और यही मेरी टोटल रेवेन्यू। तो इसका मतलब ये सिर्फ मेरी वेरिएबल कॉस्ट को कवर अप कर पा रहा है, ठीक है। So thank you so much guys for listening this video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आए। डायग्राम से समझिए मैं क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ, और नहीं समझ आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर, ठीक है। Okay, bye bye, thank you.